video शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर video अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, अगर आप एक ऐसा पौधा चाहते हैं जो पूरे साल फूल देता रहे, कम care और फर्टिलाइज़र में भी ये अच्छे से चलता रहे, तो ग्रोम्फीना बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। मैंने इसे फर्स्ट टाइम ग्रो किया है, बहुत ही आसानी से ग्रो हो गया और 46 डिग्री तापमान में बिना ग्रीन नेट के भी इस तरह से आप फूल देख रहे हैं। मैं शाम के वक्त सभी पौधों में अच्छे से पानी छिड़कती हूँ और सुबह के समय गमलों में पानी देती हूँ। सभी प्लांट अच्छे से चल रहे हैं, ग्रोम्फीना भी बहुत अच्छे से चल रहा है। चलिए मैं फटाफट से आपको इसकी complete care बता देती हूँ। सबसे पहले ग्रो टाइम, तो आप इसे फरवरी, मार्च और पूरे मानसून ग्रो कर सकते हैं। मानसून आ चुका है तो जल्दी से इसे ग्रो कर लें। सेकंड, इन्हें ग्रो करना, ये कई सारे कलर्स में आते हैं। इनके seeds बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएंगे। अभी मैं इन्हीं से आपको बताऊंगी कि इन्हें ग्रो कैसे किया जाता है। जब फूलों में seeds बनने लगते हैं तो उनका कलर बदलकर सफ़ेद हो जाता है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। मैं इन्हीं को ग्रो करूंगी। देखिए मैंने इन्हें ले लिया है, बस इसे मिट्टी में ऐसे ही डाल देंगे और ये ग्रो हो जाएगा। मैंने आपको इसे ऐसे ग्रो करके इसलिए दिखाया है कि इन्हें ग्रो करना इतना ही आसान है। सात से आठ दिनों में ये ग्रो होना शुरू हो जाएंगे। जब हम इसके लिए मिट्टी तैयार करेंगे तो सॉफ्ट गार्डन सॉइल लें। साठ परसेंट मिट्टी में चालीस परसेंट वर्मी कॉम्पोस्ट या गोबर की खाद मिला लें। ट्वेल्व इंच के पॉट में आप दो प्लांट बिल्कुल आराम से लगा सकते हैं। बात करें सनलाइट की तो छियालीस डिग्री तापमान में ये पूरे दिन छत पे है और बहुत अच्छे से चल रहा है, तो आप इसे फुल डे सनलाइट में रख सकते हैं। बस एक काम करें, मई जून की तपती गर्मी में सभी पौधों को इकट्ठा रखें, जिससे कि इनके आसपास ठंडक बनी रहे और सभी अच्छे से चलते रहें। बात करें पानी देने की, तो मैं सुबह ही इसमें एक बार पानी देती हूँ और शाम को सिर्फ छिड़कती हूँ। कोशिश करें इसके मिट्टी में हमेशा नमी बना के रखें, क्योंकि मिट्टी सूखते ही ये मुरझा जाते हैं, पानी डालने पर ठीक भी हो जाते हैं। लेकिन ओवर वाटरिंग से इन्हें बचाएं, ओवर वाटरिंग से ये मर सकते हैं। बात करें इसके फर्टिलाइज़र की, तो एक डेढ़ महीने में तीन से चार मुट्ठी वर्मी कॉम्पोस्ट या गोबर की खाद इसके लिए बहुत है। अगर आप दूसरे पौधों को कुछ लिक्विड फर्टिलाइज़र दे रहे हैं तो वो भी आप इसे दे सकते हैं। वैसे इसे ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती। अब बात करते हैं इसमें इंसेक्ट अटैक की, तो वो इसमें बहुत ही कम होता है और जब इंसेक्ट अटैक हो तो आप आराम से इसमें पेस्टिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ज़रूरी टिप्स की बारी, तो इनके सूखे हुए फूलों को स्टोर करके रखें। अक्सर फूल देने के बाद पौधे मर जाते हैं, तो सीज़न आते ही इन्हें फिर से ग्रो कर लें।
मॉनसून में आप इन्हें कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन सीड से ग्रो हुए प्लांट ज़्यादा अच्छे फूल देते हैं। Thank you friends, फिर मिलेंगे।